इसमें सबसे बेस्ट पार्ट क्या होता है ये है तो स्टड वीवर्स एक ये वाली एरिंग्स हैं और ये गोल्ड के अंदर रहेंगे हालो मेरे यूट्यूब पामली नेहा व्लॉग से आप सभी का स्वागत करती हूँ तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाली हूँ डामंड की एरिंग्स और मिक्स डिजाइन दिखाऊंगी बढ़ डामंड एरिंग्स ही होंगे क्याने कि वो डिजाइन जिनको आप डेली रुटीन में यूज कर सकते हो तो फरस्ट चोफोल तो मैं आपको बिलकुल लाइटवेट एरिंग्स दिखाने वाली हूँ यह देख सकते हो चोकी रहने वाला है हमारा ड्रा पीरिंग्स तो इस तरीके से यह आपको ड्राप एरिंग्स मिल जाएगा और मेरे हात में सो गाइस हमारा फर्स्ट इसाइन ये रहने वाला है ये मुझे परिसनली काफी पसंद आया है एक तो ये लाइट वेट है और दूसरा ये थोड़ा सा जुमका पैटरन वाली लुक दे रहा है आप मुझे कॉमेंट में बताना कि ऐसा है या नहीं है और ये उपर से आपको के प्राइस की बात करें सबसे पहले हम इसके ब्रेक अप की बात कर लेते हैं टॉटल वेट इसका 2.145 मिली ग्राम है और इसमें जो गोल्ड है वो 2.112 मिली ग्राम है आइवन आइटू क्लारिटी है जी ये जिसका कलर है 16 सेंट के इसके अंदर डामंड लगे हुए है और हम प्राइस की बात कर लें 35,000 की रेंज के अंदर आपको ये मिल चाहेंगे जो की 18 कैरेट के अंदर होंगे सो नेक्स वन एक हमारा रहने वाला है हूप यारिंग्स आप सबके घर में बच्चे भी होंगे और आपके अगर उपर भी कांग बिंदे हुए है तो ये दोनों त कमपरटेबल रहने वाला है और अगर हम इसके ब्रेकप की बात कर लें तो 1.086 मिलीग्राम इसका वेट है और आइवन आइटू क्लारिटी है टोटल इसमें 10 डामट्स लगे हूए है प्राइस की बात कर लें 35,000 की रेंज के अंदर आपको ये वाले एरिंग्स मिल आपको 14 कारेट के अंदर मिलेगा गाइस एक लेटस डिजाइन आया है अगर मैं आपको इसका प्राइस तो नहीं बता पाऊंगी बट अगर आपको इसका प्राइस आना है तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं मैं आपको कॉमेंट बॉक्स के अंदर इसका प्राइस बता द पॉइंट फाइव टूवन मिलीग्राम है टोटल इसमें 16 डायमंड लगे हुए हैं 13 सेंड्स के डायमंड है आईवन आई टू क्लारिटी है और जी यह इसका कलर है या तो आप नमबर पे मैसिस कर सकते हैं या फिर आप मुझे कमेंड कर सकते हैं अगर आप लुक थोड़ा सा ब्रॉड लूक के अंदर यरिंग साथे हैं तो आप यह देख सकते हो यह काफी लेटर्स डिजाइन है और जिनके खाण के होल बड़े होते हैं तो उनके लिए यह क अगे दिखाई देंगे आप सबको पता है कि अगर आप लोग ब्रैंड से डामन्ड लेते हैं तो हमेशा अप्रिशेट होता है और हम इसके ब्रेकप की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो 3.395 मिलीग्राम इसका वेट है आईवन आईटू कलारेटी है जिसका कलर है 74 इसमें टोटल डामन्ड लगे हुए हैं और 45 सेंड्स के इसके अंदर डामन्ड है प्राइस की बात कर ले 82,000 की रेंज के अंदर आपको ये वाले एरिंग्स मिल जाएंगे इसमें सबसे बेस्ट पार्ट क्या होता है ये है तो स्टड है बड़ जब आप इसको व्यार करेंगे तो ये लुक लाइक आपको हूप का देगा देख सकते हैं जे टाइप के अंदर आपको ये एरिंग्स का डिजाइन मिलेगा और कम्प्लीट इसके अंदर इस तरीके से की फ्रिशिंग हुई हुई है तो अब हम इसके थोड़ा सा प्राइज और चीजों को लेके बात कर ले तो 49 सेंट के इसके अंदर डामंड है आईवन आईटू क्लारिटी है 80 इसमें टोटल डामंड लगे हुए है और 86,000 की रेंज के अंदर आपको इस तरह के ये एरिंग क लेना चाहते हैं तो आप लोग ये परचेस कर सकते हो मुझे काफी अच्छा लगा ये डिजाइन रोज खुल पैटरन के अंदर है पूरे बैक सेट में देखोगे तो फिलीगरी वर्क आपको मिल जाएगा और ये दक देख सकते हो काफी बिक स्टट के अंदर आपको ये मि 1.426 जाने की 1 कारट 42 सेंट के इसके इंदर डामन है 2,56,000 इसकी वैलू रहने वाली है वीवस एक ये वाले एरिंग्स हैं और ये गोल्ड के अंदर रहेंगे और इसका बेस्ट पार्टी ये है कि ये 2 इन 1 एरिंग्स आपको मिलने वाले हैं जब आपको किसी पार्टी में जाना है तो आप लोग हैं के साथ वियर कर सकते हैं अगर आपको घर में रहना है तो आप लोग आणली स्ट चने व value रहने वाली है इसके अंदर आपको बहुत सारे design मिल जाएंगे जैसे कि आपको इसमें एक ये वाला design मिल जाएगा एक ये वाला मिल जाएगा ये थोड़ा सा कम price के अंदर और कम weight के अंदर रहेगा एक आपको इसमें ये design मिल जाएगा और एक आपको यह बहुत ही सुन्दर लगते हैं ट्रडिशनली अगर आपने वैर करना है तो यह बहुत ही बस डिसाइन है और इसका वेट रहने वाला है 4.2 ग्राम यानि कि आपको 31,000 के रेंज तक यह मिल चाहेंगी एरिंग्स और यह इसका प्रोडक्ट कोड है मैं आपको दिखा देती आपको एक डिसाइन दिखाया था जो कि बेक लोग के अंदर था आपको स्मॉल लोग के अंदर यह वाली एरिंग्स मिल चाहेंगे एंड यह चीज़ना बहुत ही जड़ा ग्रेस फुली होती है पहनी हुई बहुत सुन्दर लगती है और टाडिशनली वैस्टेन आपकी सीवी ड्रेस पर व्यार कर सकते हैं इसको और इसका प्रोडक्ट कोड यह है जो कि 22 के अंदर है